बिजली सखी बनकर कमाएं आठ से दस हजार रुपये प्रति महीना, यानी कि आप भी बिजली सखी में काम करती हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छी खबर है। आठ से दस हज़ार रुपये तक आप प्रति महीना यहाँ पर कमा सकती हैं। तो कई महिलाएं यहाँ पर स्वयं सहायता समूह से जुड़कर आज आठ हज़ार से रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक कमा रही हैं। तो कैसे कमा रही हैं? आजीविका मिशन में यूपी की कई महिलाओं की ज़िंदगी रोशनी बिखेरने का काम कर रही हैं। राज्य आजीविका मिशन के तहत बिजली सखी की पाँच हज़ार तीन सौ पचानवे सक्रिय सदस्यों ने बासठ दशमलव पचास करोड़ रुपए के बिल संग्रह का कार्य कर एक मिसाल कायम की है। तो इन महिलाओं को सीधे तौर पर प्रतिमाह आठ से दस हज़ार रुपये की आमदनी हो रही है। जो महिलाएं यह काम कर रही हैं, यानी कि बिजली बिल को लेकर जो काम कर रही हैं, संग्रह को लेकर घर घर जाकर वह बिजली का बिल उन्हें दे रही हैं और वहां से बिल निकाल रही हैं। इसके लिए उन्हें अलग से यहां पर कमीशन सरकार द्वारा दिया जा रहा है। तो यह आठ से दस हज़ार रुपये प्रति महीना कमा रही हैं। तो यदि आप चाहती हैं कि आप भी इस तरह से अपना यहाँ पर कार्य कर कर आठ से दस हज़ार रुपये कमाएं तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है। तो डियर फ्रेंड्स, आपको इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना होगा। तो आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसमें आठ से दस हज़ार रुपये कमा सकती हैं। तो प्रदेश में स्वयं सहायता समूह की महिलाएं मीटर रीडिंग व बिल संग्रह करने में मदद कर रही हैं और बिजली सखियों के रूप में डब्ल्यू एच पी जी के सदस्यों के ने राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में बासठ दशमलव पचास करोड़ रुपये से अधिक बिजली संग्रह कार्य को पूरा किया है। वर्तमान में पिछहत्तर जिलों में बिजली संग्रह के लिए एक एजेंसी के रूप में U P C S C L के पोर्टल पर तिहत्तर क्लस्टर स्तरीय संघों को पंजीकृत किया है। इसके लिए कुल पंद्रह हजार तीन सौ दस महिलाएं स्वयं सहायता समूह की सदस्यों का चयन किया गया है। तो इसमें पंद्रह हजार तीन सौ दस जो महिलाएं हैं वह स्वयं सहायता समूह से जुड़ी हुई हैं, तो उन सदस्यों का इसमें चयन कर लिया गया है। तो आप भी अगर इसमें चयन करना है, अगर आपको इसमें काम करना है तो आप भी स्वयं सहायता समूह से जुड़कर इस योजना का लाभ उठा सकती हैं, जिसमें पाँच हज़ार तीन सौ पचानवे सक्रिय सदस्यों ने इसमें काम कर रही हैं और अभी भी इसमें भर्ती बाकी है। तो यानी कि दस हज़ार समथिंग महिलाएं और इसमें यहाँ पर ऐड सरकार कर सकती हैं। तो इसमें आपको करना कुछ नहीं होगा, आप इसमें स्वयं सहायता समूह से जुड़ जाना होगा और सीधे और बिजली सखी के माध्यम से आपको इसमें अप्लाई कर देना होगा। तो स्वयं सहायता समूह से जुड़कर आप यहाँ पर आठ से दस हज़ार रुपये प्रति महीना कमा सकती हैं। तो कुल नब्बे दशमलव चौहत्तर लाख रुपए का कमीशन मिला है। यानी कि जो स्वयं सहायता समूह के सदस्यों को यहाँ पर नब्बे दशमलव चौहत्तर लाख रुपए का यहाँ पर कमीशन अभी सरकार दे दिया है। तो उन्होंने इतना काम करके दिया है तो तब जाके इनका इतना कमीशन बन रहा है। तो सरकार क्या कर रही है इनके ऊपर भी बात कर लेते हैं। तो सरकार बिजली सखियों ने से क्षेत्रीय क्षेत्र की महिलाएँ सशक्त बन रही हैं। इन महिलाओं को ग्रामीण के घर में बिजली बिल संग्रह के काम में शामिल के अतिरिक्त आय उत्पन्न करने के लिए राज्य सरकार की पहल रंग ला रही है। यानी कि जो राज्य सरकार की पहल है उसके लिए इनका एक महत्वपूर्ण अहम फैसला कहा जा सकता है। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देशानुसार उत्तर प्रदेश पावर जो कारपोस्टेंडेड कारपो जो रेशन होगा उसके लिए लिमिटेड जो कंपनी होगी ने उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के एक साथ जो होगा वो समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए हैं ताकि स्वयं सहायता समूह को नागरिक नागरिकता नागरिकों से बिल भुगतान एकत्र करने में की अनुमति मिल सके, यानी कि उन्हें अनुमति दी जा सके और वह बिल भुगतान कर सकें। इसके लिए सीएम की योजनाओं का सीधा तौर पर मिल रहा है लाभ। जो योगी आदित्यनाथ सरकार ने यह काम कर रहा है तो महिलाओं को सीधे तौर पर इसका लाभ मिल रहा है। तो कई सदस्य कई सदस्य जो होंगी महिलाएँ स्वयं सहायता समूह से जुड़कर उनको अपने परिवार को आर्थिक रूप से सहारा देने के लिए प्राप्त पैसा कमा रही हैं। तो जो महिलाएँ होंगी उनकी आर्थिक स्थिति में सुधार होने लगा है, लेकिन बिजली सखी बनने के बाद अब वह आठ से दस हज़ार रुपये प्रति माह कमा रही हैं। तो आप भी चाहते हैं इस प्रकार से आप कमाना प्रति माह के तौर पर, तो आपके लिए काफ़ी गुड न्यूज़ है, काफ़ी अच्छी खबर है। आप भी bc sakhi के तौर पर ना सही, आप बिजली सखी में काम कर कर अपनी किस्मत को आजमा सकती हैं और अच्छा खासा यहाँ पर इनकम कम कर सकती है। तो आपके लिए काफ़ी अच्छी खबर निकल कर सामने आ रही है। तो सरकार अभी को इसमें नया अपडेट निकल कर लाती है तो सबसे पहले और सबसे सटीक खबरें प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर ही प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं इसी तरह की सबसे पहले लेटेस्ट खबर के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you, bye bye, take care.